सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएं मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to my channel lovely creation. Friends, तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी bell sleeve की कटिंग और स्टिचिंग कैसे करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, bell sleeve बनाने के लिए मैंने ये नेट का कपड़ा लिया है। आप देख सकते हैं इसमें पहले से डिज़ाइन बना हुआ है, तो मैं ये डिज़ाइन बॉटम में यूज़ करूँगी। उससे पहले मैं ये जो एक्स्ट्रा नेट इसमें है जो किसी काम की नहीं है, इसे मैं कट कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें अपनी bell sleeve बनाएंगे। अभी मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ। अभी मैं एक ही bell sleeve बना रही हूँ, इसलिए मैंने डबल फोल्ड किया है। अगर आपको दोनों एक साथ कट करनी है तो आप 4 फोल्ड करेंगे। मैंने इसीलिए 4 फोल्ड नहीं किया क्योंकि ये जो डिज़ाइन है काफ़ी मोटा है, तो कैंची से कटने में नहीं आएगा, इसलिए मैं एक ही बाजू कट कर रही हूँ अभी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लेंगे बाजू की लेंथ। मैंने यहाँ पे फुल लेंथ ली है बाजू की, और ये जो हमारा आप डिज़ाइन देख रहे हो ये बॉटम में आएगा, यहाँ पे कोई मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है। पूरी लेंथ मैंने ली है 21, तो 21 पे मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया। अब इसी लाइन पे हम लेंगे चेस्ट का पांचवा हिस्सा, जो मेरा आता है 8.5, तो मैंने यहाँ पे 8.5 पे मार्क कर लिया। अब इसी पॉइंट से नीचे की तरफ हम लेंगे 3.5। 3.5 मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मैं फुल बाजू बना रही हूँ। अगर आप हाफ बाजू बनाएंगे तो आप 3 ले लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम नापेंगे कंधे से कोहनी तक की लेंथ, जो है हमारी 11, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक हम 11 पे मार्क करेंगे। यह है कंधे से कोहनी तक की लंबाई। अब ये जो मार्क किया है इसी लाइन पे हम राउंड एल्बो जो भी आपका आया है उसमें 1 प्लस करके उसका आधा लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ 6.5, 6.5 पे मैंने मार्क कर लिया। ये मैंने लाइन बना दी है इस पर। अब हमारा है बॉटम, ठीक है। बॉटम मैंने फुल लिया है, इसमें जितना भी कपड़ा बचा था मेरे कुर्ते में मैंने उसके हिसाब से लिया है। तो बॉटम इसका है 11, 11 पे मैंने आधा इंच का ही मार्जिन छोड़ा है बॉटम में। अब इन मार्क्स को ये नीचे की साइड जो है इनको हम आपस में मिला लेंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, अभी देखिए यहाँ पे जो नोक है इसको हमें गोलाई देनी है। कटिंग करते वक्त भी हम गोलाई में ही इसको कट करेंगे और सिलाई करते टाइम भी हम इसे गोलाई में ही सिलाई लगाएंगे। ठीक है, अब इस पॉइंट से मैं बाजू की यानी कि मुड्ढे की शेप दे रही हूँ और एक शेप में दूंगी इससे आधा इंच नीचे की तरफ, इस तरह से। अभी ये नेट पे ठीक से मार्किंग लग नहीं रही है तो मैं अंदाजे से ही कर रही हूँ सब कुछ। चलिए अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए बॉटम में मैंने आधे इंच छोड़ा है मार्जिन में और यहाँ मैं छोड़ूंगी 1 इंच और यहाँ मैं छोड़ूंगी पूरा 1.5 इंच का मार्जिन। यहाँ से थोड़ा ऊपर की तरफ आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए कट करेंगे इस तरह से। तो ये कट गई है हमारी bell sleeve. ये देखिए, अब इसको खोल के इस तरह बिछा लेंगे और जो अंदर की तरफ मार्किंग की थी उसके ऊपर भी हम उसे भी हम कट कर लेंगे। ये हमारी आगे वाली बाजू की शेप होगी। चलिए अब इसे स्टिच कर लेते हैं। ये देखिए निशान मैंने ठीक से लगा दिया है इस पे चौक का और इसी पे हम सिलाई करेंगे। जब हम कोनी तक पहुंचेंगे तो हम इस पे गोलाई की तरफ गोलाई में हम सिलाई करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, चलिए मैं इसको सीधा करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका बॉटम है और ये है इसका मुड्ढे से जो हम इसको जॉइंट करेंगे कुर्ते से, वो हिस्सा है। अब यहाँ पे बॉटम में इसमें आधा इंच का जो मार्जिन छूट जाता है वो ऐसे सिलाई का कपड़ा खड़ा रह जाता है, तो इस पर भी हम सिलाई लगाएंगे ताकि ये कपड़ा बैठ जाए।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमने सिलाई लगा ली है, ये बन गई हमारी bell sleeve. तो फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर कुछ समझ ना आया हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you for watching my video.